इस वीडियो लेक्चर में हम ये समझने की कोसिस करेंगे कि A to the power 0 is equal to 1 कैसे होता है Exactly I mean to say that any non-zero real number A to the power 0 is equal to 1 कैसे होता है Right, मैंने कहा any non-zero real number इसका मतलब साफ है मैं इस लेक्चर में इन numbers की बात कर रहा हूं ना कि इसकी बस इतना ध्यान रखेगा कि इस वीडियो में मैं 0 to the power 0 की बात नहीं कर रहा हूं मुझे मालूम है अब आप ये सोच रहे होगे कि 0 to the power 0 में ऐसा क्या रखा है घबराइए मत इस टॉपिक पे मैंने अल्रेडी एक dedicated वीडियो बना रखा है आप इस वीडियो के बाद playlist में जा करके उसे check out कर सकते हो मैं जल्द ही उसे भी upload कर दूँगा अब सवाद ये है कि इसी वीडियो में मैं 0 to the power 0 की बात क्यों नहीं कर रहा हूं क्यों मुझे एक अलग से dedicated वीडियो इस topic पे बनाना पड़ा इस सवाल का जबाब मैं दूँ बहतर होगा आप पहले ये देख लो ये है एक online calculator देखते हैं ये क्या answer देता है मैंने type किया 0 to the power 0 चलिए answer के लिए request करते हैं और देखते हैं result ये क्या देता है इस से पहले आप कुछ react करो इसे भी देख लो ये है एक smartphone चलिए देखते हैं इस case में हमें क्या result मिलता है मैंने calculator का app open किया और मैंने type किया 0 तूदी पावर ये तूदी पावर के लिए symbol है 0 और चलिए answer के लिए request करते हैं amazing answer is undefined or one देखे calculator खुद बता रहा है इसका कोई single answer possible नहीं है anyhow detail बात तो हम किसी दोस्टे वीडियो में ही कर रहे हैं ये है एक scientific calculator देखते हैं इस case में हमें क्या answer मिलता है मैंने calculator on किया और मैंने type किया 0 तूदी पावर जीरो और चलिए answer के लिए request करते हैं and the answer is देखे ये error सो कर रहा है अगर आप को और से देख पा रहे हो तो it's error तो चलिए iPhone भी try करके देख ले ये मैंने calculator का app open किया और मैंने type किया 0 तूदी पावर के लिए ये symbol है अगर आप देख पा रहे हो तो और मैंने फिर से 0 टाइप किया यानि कि ये मैंने लिखा 0 to the power 0 और request करते हैं answer के लिए and the answer is error ये error सो कर रहा है बस यही वो बचा है जसकारण से हम 0 to the power 0 की बात straight forward नहीं कर सकते anyhow पुराने सवाल में back होते हैं तो चलिए फिर सुरू करते हैं now take the LHS of above statement which is none other than a to the power 0 now a to the power 0 can be written as a to the power n minus n like 5 minus 5, 7 minus 7 now as per the laws of exponent this can be written as a to the power n divided by a to the power n and you know very well that कि जब दो हम same numerical value को divide करते हैं तो result आता है 1 जैसे कि 5 by 5 is equal to 1 7 by 7 is equal to 1 in this way आपने सावित किया LHS is equal to RHS ultimately आपने ये सो किया e to the power 0 is equal to 1 that's all आपने सावित कि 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 आपने सावि